हेलो फ्रेंट्स तो वेलकम ब्याक टू एनाधर नी वीडियो तो आप लोग पूछ रहते कि भाई इस टीवी का बारा में थोड़ा बता दीजी क्योंकि इस टीवी का जो स्पेसिफिकेशन है कफी अच्छी है और कुछ-कुछ लोग ये भी बता रहें कि इसका जो ब्राइट ब्राइटनेस से नीट्स प्रोवाइड की जारे इस टीवी पर तो और क्या चाहिए तो क्यों ना हम इस टीवी को बाई कर लेते तो आप बताईए कि क्या हमें बाई करना है या नहीं करना है तो बाई देखो मैंने आपको बहु सारा वीडियो में बता है आप जो भी बाई करना है करो लेकिन उसका पहले एक वीडियो से डिसेड मत करो दो चार वीडियो जरूर देख लेना आपको 100% प्रोज और कॉन्ष डिटेल मिल देएंगे जब तक आप अपने आप से सैटिफाई नहीं हो जातो कि मेरे कुई इस टीवी बाय करना है या नहीं करना है तब तक आ आपके साथ एक क्लारीटी वीडियो बना दिया जाए तो आपको यूसफुल होगी ता चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो वीडियो का अगर आप चैनल पर नौय हो अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्रेब नहीं की है तो मैं चाहूंगा कि आप अमरे साथ एसे स्मार्ट अंडरेड बेस्ट है क्लाउड लाइट ओस टीवी तूजरो टूंटी टू मडेल तो आप लोग ज्यादा पूछ रहते तो बता रहे है आज इस वीडियो में डिटेल्स तो मेरे पास तो यूनिट्स है नहीं है बट बेस्ट अन माई इन्वेस्टिकेशन जो जो इस मेरे को यानि प्रोज लगा अच्छा लगा और जो कमी लगा आपके साथ डीटल सेयर करने वाला हूँ तो वीडियो के एइन तब जरू तो बेसिकली एक थाटी टू इंच एजडी डेडी टीवी है जैसे कि मैं आपको बताया क्लाउड लाइट ओस का साथ में आएगी यानि बेस्ट ओन अंडरेड ओएस तो यह कोई डिफरेंट प्लाटफरम नहीं है जैसे कि आप स्क्रीन का उपर में देख रहा है इसका प्राइस रहेगा आपको 799 यानि 8000 पर तो क्या 8000 प्राइस पर इस टीवी को बाई करना जस्टिफेड होगी आप लोग का भी एग क्योंकि आप लोग इसी में ही जदा डाउट पूछेते तो एक भाई नहीं यह बताया वहाँ पर यूटीबर का नाम भी लिखा हुआ है सो मैं कॉमेंट्स आपको नहीं देखा रहा हूं लेखा है तो भाई इस टीवी पर आपको 480 ब्राइटनेस से नीट्स देखने को मिल जाती है ठीक है आपको 480 किस ने बताया कियուं बताया वो मेरे को भी शमझ मेरे नहीं आ रहा है कियों कोन बताया वो तो पता है जैसे कि आपने कॉमेंट्स पर वीडियो लिंक दिये है मैंने उस वीडियो को देख़ो दिखा यह लेडी ठीक है तो आप लोग का रिक्येश् है कि brightness measure करने के लिए टूल्स होते है प्रपर टूल्स होते है टूल्स का केलिब्रेशन भी प्रपरली होना चाहिए कोई भी टूल्स आप यूज कर रहे हो उसका truthfulness कितना है वो भी देखना है नमबर वान नमबर टू ब्राइटनेस चेक करने का तरीका भी होता है किसी भी काम को आप एग्जीकूट करने के लिए उसका प्रोसेस होता है कुछ प्रोसीडियूर जरूर होता है जो कि फॉलो करना पड़ता है आपको कोई भी कुछ भी इंस्ट्रूमेंट ले लिया यूट्यूब पर वायट स्क्रीन ओपर्ण करके ब्राइटनेस मेजर नहीं की जाती है उस वीडियो पर मैंने देखा है यूट्यूब पर वीडियो खोलकर वहापर आपको ब्राइटनेस दिट्रूम यह maximum जो brightness जा रहा है, up to 250, मेरे पास units नहीं है, होता तो मैं आपको measure करके बता देता, लेकिन जब company बोल रहा है कि maximum 250, तो आपका measurement tools पर केसे चला जा रहा है 480, तो गलत है भाई, वो trap में मत पढ़ना, मैंने आपको हर वीडियो में मत आता हूँ, link में चला जाओ, buy करने का चक बगर बात कर रिमोट का, तो रिमोट जो है, आपको conventional look मिलेगी, यानि old look मिलती है, कोई premium या नौय looks नहीं मिलती है, जो तरह से कि आप screen का उपर में देख पा रहे है, या पर तो shortkeys आपको मिल जाएंगे, YouTube, hotstar, Netflix, Facebook, और इस remote पर आपको भाई सर्च एनबल remote नहीं है, लेकि यानि दो 12W का speaker आपको मिलेगी, sound का जो मोर्स है, जैसे कि आप screen का उपर में देख रहे है, standard, music, cinema, sports, user, और जैसे कि मैंने आपको बता है, cloud light OSTV जो है, best on 100 है, so screen casting and screen mirror भी आप इस TV पर कर सकते हो, and connectivity का बात करें, तो आपको minimum ports and connectivity option आपको मिल जाती है, dual band Wi-Fi के साब में 2 HDMI, 2 USB, एक headphone jack मिल लेगी, AC input power range का बात करें, तो इस TV पर आपको 100V AC2, 240V AC input power range देखने को मिलती है, जो कि मैंने आपको every video में बताया, कि 100V AC2, 240V AC, एक अच्छी AC input power range आप के सकते हो, without stabilizer भी आप यूज को यूज कर सकते हो, but yes, अगर आप double safety ensure करना चाहते हो, आपका area में power fluctuation ज्य RGB internal storage भी देखने को मिल जाएगी, अगर आपको वाल मांट जो है, free of cost में provide की जाती है, जो कि एक अच्छी बात है, अगर आप बाइ करते हो, तो आपको 10 days का replacement का जो policy है और रहेगी, तो अगर आपको physical damage है, या फिर units काम नहीं कर रहा है, या फिर serial number आ लगे है, model number आ लगे है buy करना justified है, लेकिन उसका पहले आपको ये जानना जरूरी है, कि इसका customer service कैसा है, क्योंकि आप लोग expected करता है, कि take ldb zone channel पर customer service का बार में at least बात होता है, तो customer service भाई देखो, आप अगर sky turn बोलके google पर भी search कर लोगे ना, क्योंकि flickr का seller option या manufacturer option पर आप जाओगी, तो लेकिन जो आप sky turn बोलके search करोगे google पर, तो US-based एक company है, sky turn बोलके, तो आप वहाँ पर घुज मत दना, ये जो sky turn है, ये गुजराट वाला company है, ठीक है, इनका number भी जैसे कि आप screen का अपर में देख रहे है, इनका website भी आप एसे ही search करना, जैसे कि मैंने आपको search करका भी बत So, initial response है, आप एसा कह सकते हो, मैं जब दो बार call किया है, दोनों बार जो है, दो बार जो call किया है, एक बार जो है call discount हो गया था, automatically call जो है drop हो गया था, खिर वो तो अलग बात है कि network problem हो सकते है, second time मैंने जब call किया है, मेरा बात हुआ था, almost time लिया था, 5 minutes, so 5 minutes wait करने पढ़ स आपका budget उतना ज्यादा नहीं है, तो फिर आप इस TV को चूज कर सकते हो, जो भी pros and cons है, मैं आपके साथ detail share किया है, हाँ, 230 brightness से nits, आप अगर के हो, एसा सोच रहे हो, आप अगर ऐसा कह रहे हो, कि बिल्कुल बेकार हो जाएगी, एसा नहीं है, 230 brightness से nits IPS का पैनल के साथ में, हाँ, थोड़ी सी कम है, ये तो guaranteed है, इसमें no doubt है, बट इस इतना भी बेकार आप नहीं कह सकते हो, अगर आपका budget उतना ज्यादा नहीं है, आपका budget थोड़ी low है, 8000 है, वो भी आपको 32 inch का HD ready TV साहिए, आप इसको consider कर सकते हो, तो यही था आज का वीडियो, मैं उम्मीद करत हूँ, कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, मिलते हैं किसी नौय कंड़ के साहत में दोस्तों, तब तक के लिए, नमस्कार, जाहिए